गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज की क्लास में हम पढ़ेंगे एक्सरसाइज 3.2 का भाग फोर या पार्ट फोर, ठीक है। तो हमने कल पढ़ा था पार्ट थ्री, आज में आज हम पढ़ेंगे भाग फोर, ठीक है। भाग फोर में जितने क्वेश्चन होते उसी से हमारा जो हमारी जो एक्सरसाइज 3.2 है वो समाप्त होगी, ठीक है। और अगली एक्सरसाइज में पढ़ेंगे 3.3, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं 3.2। भाग तीन में हमने क्वेश्चन नंबर सेवनटीन तक पढ़ लिए थे, भाग चार में हम पढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर एटीन थे, ठीक है, प्रश्न नंबर एटीन से। तो देख लीजिए प्रश्न नंबर एटीन है क्या, पढ़ लीजिए उसे। क्वेश्चन नंबर एटीन हमारा है क्या, तो प्रश्न नंबर एटीन जो हमारा है वो है यदि ए बराबर zero minus tan alpha by two, tan फिर लिखा हुआ है नीचे टेन अल्फा बाई टू और जीरो तथा आई कोटि, आई के आई की वैल्यू आप जानते हो, आई की वैल्यू कितनी होती है जीरो एक जीरो एक, इस तरह से होती है, मतलब एक जीरो जीरो एक, ठीक है। तो तथा आई कोटि दो का एक तत्समक आव्यूह है, ठीक है। यहाँ पे बोला गया है कि का जो आई है यहाँ पे वो दो कोटि का, ठीक है, दो कोटि का एक तत्समक आव्यूह, मतलब यहाँ पे दो रो होंगी, दो कॉलम होंगे, ठीक है। अब यहाँ पे कह रहा है कि तो सिद्ध कीजिए कि आई प्लस ए बराबर आई माइनस ए और इतना cos alpha minus sine alpha sine alpha cos alpha, ये हमको दे दिया गया है। तो मतलब हमें प्रूव करना है left hand side I plus L A है हमारा और यहाँ पे आई माइनस ए और cos alpha minus sine alpha ये हमारा है राइट हैंड साइड, इतना हमें प्रूव करना है। तो देखिए आई की वैल्यू हमको पता ही है कितनी होती है, ए की वैल्यू हमको दे दी गई है। तो हम चलते हैं सवाल को हल कर लेते हैं सबसे पहले। तो सवाल पे चलते हैं, ठीक है। ये देखिए ये है न्यूमेरिकल हमारा, मतलब सवाल ये हमारा। यहाँ पे सबसे पहले तो हम डाल देंगे, क्या डाल देंगे, सॉल्यूशन, क्या डाल देंगे, सॉल्यूशन, ठीक है। तो सबसे पहले आप डाल दीजिएगा यहाँ पे सॉल्यूशन। सॉल्यूशन डालने के बाद सॉल्यूशन डालने के बाद यहाँ पे करेंगे क्या, तो यहाँ पे सबसे पहले हम करेंगे सॉल्यूशन डाल देंगे, उसके बाद जो हमारी वैल्यू दी गई हो वो लिख लेंगे। तो वैल्यू दी है ए बराबर, ए बराबर हमने लिख दिया zero minus tan alpha by two, tan alpha by two zero, इतना दिया हुआ है, इतना दिया हुआ है, ठीक है। तो हमने इतना लिख दिया। अब देखिए हमें दो स्टेप करने हैं यहाँ पे, एक तो पहले हमें आई प्लस ए निकालना पड़ेगा और दूसरा हमें निकालना पड़ेगा आई माइनस ए। जब ये दोनों स्टेप निकल आएंगे, ठीक है, ये दोनों स्टेप निकल आएंगे, इसके बाद हम क्या करेंगे कि आई माइनस ए की वैल्यू वहाँ पे उठा के रख देंगे। तो आई प्लस ए बराबर निकालेंगे तो आई की वैल्यू इतनी है और ए की वैल्यू इतनी है, है? दोनों को जोड़ देंगे सबसे पहले और फिर आई माइनस ए भी निकाल लेंगे। तो देखिए दोनों स्टेप में रख दिया गया है आई प्लस ए और आई माइनस ए। फिर हम क्या कर, क्या करेंगे, राइट हैंड साइड में जो लिखा था कॉस अल्फा उसका मल्टीप्लिकेशन करवा देंगे इसमें आई माइनस ए में। सबसे पहले इतना निकाल लेते हैं जो दिया हमको।
तो देखिए ए, ए बराबर हमको इतना दिया गया यहाँ पे दिख रहा है। ठीक है आई प्लस ए निकाल लेते हैं। आई की वैल्यू हमको पता है वहाँ पे कहा दो कोटि का होगा तो हमें पता है एक ज़ीरो ज़ीरो एक। इसकी वैल्यू पता होती है सबको कि विकर्ण इसके बीच बीच में जो होते हैं आई की वैल्यू जब होती है विकर्ण सबके एक एक होते हैं बाकी सब पार्ट ज़ीरो होता है। ठीक है तो ये आई की वैल्यू हमको याद करनी होती है। और ए बराबर हमको दिया गया, हम सबको ऐड कर लेंगे, एक में ज़ीरो करेंगे, एक आ जाएगा, ज़ीरो में इतना जोड़ेंगे, माइनस इतना आ जाएगा, ज़ीरो में टेन अल्फ़ा बाई टू इतना जोड़ेंगे, एक में ज़ीरो जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, जब एक में ज़ीरो जोड़ेंगे तो एक आना चाहिए, ठीक है? तो यहाँ पे हो सकता है धोखे से लिख गया होगा, ठीक है? तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा, ठीक है, इसे सही कर लीजिएगा, एक आ जाएगा, इतना आ गया हमारा। अब देखिए आई माइनस ए भी कर लेते हैं, आई माइनस ए करेंगे तो देख लीजिए आई माइनस ए कितना आ जाएगा। देखिए यहाँ पे ये गलत है, इसको सुधार लीजिएगा, यहाँ पे वन लिखिएगा क्योंकि यहाँ पे वन और वन जोड़ेंगे तो वन आ जाएगा। ये तो हमारा आई प्लस ए आ गया। अब आई माइनस ए निकाल लेते हैं। आई माइनस ए जब निकालेंगे तो आई की वैल्यू रख दिया, ए की वैल्यू रख दिया, यहाँ पे माइनस चिन्ह रखा है वो रख दिया। देखिए एक में जीरो घटाएंगे तो एक आ गया, यहाँ पे जीरो लिखा है, जीरो में इतना minus tan alpha by two घटाएंगे तो इतना आ जाएगा, क्योंकि माइनस माइनस क्या होता है, प्लस होता है। यहाँ पे माइनस लगा है, माइनस माइनस प्लस, इसका मतलब यहाँ प्लस में आ जाएगा। ये लिखा है जीरो और ये लिखा है टेन, इसमें घटाएंगे तो आ जाएगा minus tan alpha by two, एक माइनस जीरो घटाएंगे तो आ जाएगा एक आ जाएगा, आ जाएगा, ठीक है। जब इतना आ जाएगा उसके बाद इतना करने के बाद हम क्या करेंगे, हमें राइट हैंड साइड में दिए था, कितना दिए था, तो हमें राइट हैंड साइड में इतना दिए था, ये दिया था आई माइनस ए और फिर मल्टीप्लिकेशन इतने करवाना है। तो अब हम इसका इसमें मल्टीप्लिकेशन करवा देते हैं। इसका मल्टीप्लिकेशन इसमें करवाएंगे तो देखिए मल्टीप्लिकेशन में आपको पता है कि रो का गुणा कॉलम से करना होता है, ठीक है। तो हम वन का गुणा पहले कॉस अल्फा हम करवा देते हैं, तो करवा दिया कॉस अल्फा। अब टेन अल्फा बाई टू का गुणा साइन अल्फा हम करवाना पड़ेगा, तो करवा दिया tan alpha by two sine alpha, ठीक है। अब हमें इसी रो का गुणा इस कॉलम से करवाना होगा, तो वन का गुणा माइनस साइन अल्फा में minus sine alpha, tan alpha by two का गुणा आप किससे करवाएंगे, कॉस अल्फा से, तो यहाँ पे करवा दिया, करवा दिया, ठीक है। अब देखिए उसके बाद क्या करेंगे, तो अब उसके बाद पहली रो का गुणा कंप्लीट हो गया, अब दूसरी रो का कर देते हैं। दूसरी रो का जब हम करेंगे, दूसरी रो ये हमारी दूसरी रो का पहले कॉलम से करवाएंगे तो ये आ जाएगा हमारा minus tan alpha by two cos alpha, ठीक है। यहाँ पे जब हम इसका एक से करेंगे तो एक का साइन अल्फा से करेंगे, साइन अल्फा आ गया। अब इसी गुणा दूसरी कॉलम से करेंगे तो माइनस टेन अल्फा और कितना आ जाएगा, साइन अल्फा इतना आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे करेंगे माइनस टेन अल्फा का गुणा किससे, माइनस साइन अल्फा, तो माइनस माइनस होता है प्लस, तो यहाँ पे प्लस में आ जाएगा tan alpha by two sine alpha. यहाँ पे एक का गुणा कॉस अल्फा से करेंगे, कॉस अल्फा आ जाएगा, बीच में लगा देंगे प्लस, ठीक है। इतना कर दिया। अब देख लीजिए यहाँ पे करना क्या है, तो यहाँ पे टेन अल्फा बाई टू को खोल देंगे। हमें टेन अल्फा बराबर पता है, या टेन थीटा बराबर मान लीजिए। टेन थीटा बराबर कितना होता है? साइन थीटा बटे कॉस थीटा होता है। अगर यहाँ पे थीटा बाई टू लगा देंगे तो दोनों के नीचे थीटा बाई टू लग जाएगा लग जाएगा। वही यहाँ पे किया गया, यहाँ पे लिखा है टेन अल्फा बाई टू तो इसकी, इसका जो सूत्र हो जाएगा वो हो जाएगा sine alpha by two cos alpha by two हो जाएगा। ठीक है, जब sine alpha by two cos alpha by two हो जाएगा तो हम इसका क्या करेंगे, नीचे एलसीएम ले लेंगे। ठीक है, ये इस तरह से हो जाएगा कॉस अल्फा, यहाँ टेन अल्फा बाई टू को खोल दिया गया, sine alpha by two cos alpha by two. जब यहाँ पे खोला जाएगा तो यहाँ पे इस तरह से बन जाएगा cos alpha plus sine alpha by two, फिर यहाँ पे आ जाएगा cos alpha by two sine alpha आ जाएगा। इसके नीचे कितना मान लेंगे, एक मान लेंगे। इसका मल्टीप्लिकेशन ऐसे ऐसे कर देंगे, ऐसे मल्टीप्लिकेशन करेंगे, देखिए यहाँ पे आ गया cos alpha cos alpha by two, यहाँ पे minus A plus sine alpha by two sine alpha आ गया, और नीचे कॉस अल्फा बाई टू रख दिया, रख दिया। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, ये किया स्टेप, अब हम इस तरह से इसमें भी कर लेंगे, कर लेंगे वही स्टेप सेम। Tan alpha by two को खोल देंगे तो आ जाएगा sine alpha by two cos alpha by cos alpha by two इधर चला गया और इधर आ जाएगा साइन अल्फा बाई टू, यहाँ पे माइनस था माइनस रखा, यहाँ पे कॉस अल्फा बाई टू बटे में आ गया। सेम यही प्रोसेस इसमें खोलेंगे टेन अल्फा बाई टू को, तो इसमें आ जाएगा sine alpha by two cos alpha cos alpha by two, फिर यहाँ पे आ गया साइन अल्फा इधर रहा इधर चला गया कॉस अल्फा, तो ये इतना आ गया। यही प्रोसेस फिर यहाँ पे टेन अल्फा बाई टू को खोल दिया तो यहाँ पे आ जाएगा cos alpha by two sine alpha by two sine alpha plus cos alpha by two cos alpha कर दिया। अब देखिए यहाँ पे सूत्र लग रहा है, तो कौन सा सूत्र लग रहा है, अभी पीछे भी आपको बताया गया था। यहाँ पे सूत्र लग रहा है cos A minus B, cos A minus सूत्र क्या होता है, cos A cos B plus sine A sine B, ये सूत्र लग रहा है। यहाँ पे सूत्र किसका लग रहा है, तो यहाँ पे लग रहा है ये माइनस का जब हम पीछे ले जाएंगे, पीछे रख देंगे तो ये सूत्र बन जाएगा sine A sine B cos A cos B. ठीक है, यहाँ पे भी वही सूत्र लग जाएगा sine A sine B cos A cos B, क्योंकि ये माइनस वाला हम पीछे रख देंगे, वैल्यू उठा के इस तरह से रख सकते हैं cos alpha by two sine alpha minus का साइन अल्फा बाई टू और कॉस अल्फा रख सकते हैं। तो ये सूत्र किसका बन रहा है, कॉस ए माइनस बी का बन जाएगा, मतलब साइन ए माइनस बी का। ठीक है, तो ये इस तरह से बन जाएगा। यहाँ पे साइन अल्फा पहले रखेंगे, sine alpha cos alpha by two इस तरह से रख देंगे। ठीक है, तो ये सूत्र होता है साइन अल्फा माइनस बी का, तो ये बन जाएगा। ठीक है, यहाँ पे करेंगे तो ये होता है साइन ए प्लस बी का, ए मतलब ये तो बन रहा है कॉस ए माइनस बी का, तो ये कॉस ए माइनस बी रख देंगे यहाँ पे सूत्र, सबका सूत्र रख देते हैं। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, देखिए यहाँ पे सूत्र लिखा हुआ है, यहाँ पे सूत्र लिखा है कॉस ए माइनस बी बराबर इतना होता है, साइन ए माइनस बी बराबर इतना होता है, वही यहाँ से उठा के रखा गया है, तो इसका सूत्र हमने रख बना दिया कॉस अल्फा माइनस बी तो इतना रख दिया, इसकी जगह में साइन ए माइनस बी इतना बन गया, इसकी जगह में साइन ए माइनस बी, इसकी जगह में कॉस ए माइनस बी, सबका सूत्र रख दिया हमने। इसके बाद अब इसको हल कर लेंगे। देखिए जब हल करेंगे तो इसके नीचे एक मान लेंगे, दो इसका तिर्यक गुणा इस, इस तरह से करवा देंगे, दो ऊपर चला जाएगा तो बन जाएगा हमारा टू अल्फा Minus alpha by two. Two alpha में जब हम अल्फ़ा घटाएँगे तो आ जाएगा अल्फ़ा बाई टू, तो ये आ जाएगा कॉस अल्फ़ा बाई टू, ठीक। यहाँ पे आ जाएगा तो यहाँ पे आ जाएगा minus sine alpha by two घटा देंगे, यहाँ पे करेंगे तो आ जाएगा साइन अल्फ़ा बाई टू, यहाँ पे घटाएँगे तो आ जाएगा कॉस अल्फ़ा बाई टू, इतना आ जाएगा पूरा हमारा आ जाएगा। अब देखो कॉस से कॉस कैंसिल एक आ जाएगा, साइन कॉस कितना टेन आ जाएगा माइनस में, साइन कॉस कितना आ जाएगा टेन आएगा, कॉस से कॉस कैंसिल एक आ जाएगा, आ जाएगा। तो यहाँ पे इतना आ गई, इतना आ गया, ठीक है। अब ये मान है किसका, ठीक है, तो ये मान है आई प्लस ए आया था। इसी तरह से हमारा आई प्लस ए भी तो आया था, आया था। इस तरह से हम लिख सकते हैं कि दोनों के मान बराबर हैं, या इसको ना लिखना चाहें आप तो इसको काट दीजिए, ठीक है, इसको ना लिखना चाहें तो इतना काट दीजिएगा। यहाँ पे लिख दीजिए हमारा कौन साइड है, तो ये हमारा साइड है राइट हैंड साइड, ठीक है। यहाँ पे सेम वैल्यू आई थी आई प्लस ए की भी, आई प्लस ए जब आपने निकाला तो सेम यही वैल्यू आई थी, और ये हमने निकाला है कितने की, इतने की वैल्यू निकाली, इतने की वैल्यू निकाली तो भी यही आई है, मतलब दोनों साइड आपस में बराबर हैं, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं लेफ्ट हैंड साइड कितने के बराबर हो जाएगा, राइट हैंड साइड के। यहाँ हम लिख सकते हैं आई प्लस ए बराबर किसके, I minus A cos alpha minus sine alpha sine alpha cos alpha. और यहाँ पे क्या लिख देंगे, तो यहाँ पे लिख देंगे हम क्या लिखेंगे, प्रूव्ड लिख देंगे, ठीक है। यहाँ पे लिख दीजिएगा आप प्रूव्ड, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा इसका प्रूव्ड, ठीक है। क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा था लेकिन बिल्कुल सरल था, ठीक है। तो इसको आराम से आप दो तीन बार चार बार इसको लगा सकते हो, देख सकते हो, ठीक है। इसको अच्छे से लगा लीजिएगा, इंपॉर्टेंट सवाल है। चलिए आगे चलते हैं आगे वाले सवाल पे। तो आगे क्वेश्चन नंबर नाइनटीन क्या है उसे पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में कहा क्या गया है, ठीक है। भाषा थोड़ी सी बड़ी है, क्वेश्चन सरल है। देखिए भाषा में लिखा हुआ क्या हुआ है, किसी व्यापार संघ के पास तीस हजार का कोष है। कितने हजार का कोष है, तीस हजार का, ठीक है। तीस हजार का अगर कोष है, ठीक है। और इसके बाद क्या है, जिसे दो भिन्न भिन्न प्रकार के ब्रांडों में निवेशित करना है। प्रथम बांड पर पाँच परसेंट वार्षिक तथा द्वितीय बांड पर सात परसेंट वार्षिक ब्याज प्राप्त होता है। आव्यूह गुणन के प्रयोग द्वारा ये निर्धारित कीजिए कि तीस हजार के कोष को दो प्रकार के, यहाँ पर प्रकार सही नहीं लिखा है, प्रकार के बांडों में निवेश करने के लिए ये किस प्रकार बांटें जिससे व्यापार संघ को प्राप्त कुल वार्षिक ब्याज पहला तो अठारह सौ हो और दूसरा कितना हो, दो हजार हो। सबसे पहले हमने क्या करेंगे यहाँ पे, सबसे पहले हम करेंगे यहाँ पे सोल्यूशन डाल देंगे, ठीक है। सोल्यूशन डाल दीजिए यहाँ पे। सोल्यूशन डालने के बाद हम लिख लेंगे कि माना हमने, या मान लीजिए प्रथम ब्रांड पर यक्स और द्वितीय ब्रांड पर तीस हजार माइनस, क्यों? क्योंकि टोटल हमारे पास कितना है, तो टोटल हमारे पास है तीस हजार, ठीक है। इसके अगर हम दो पार्ट करेंगे तो पहले वाले को हम यक्स मान लेंगे और दूसरा वाला हमेशा जब निकालते हैं तो टोटल में पहले पार्ट को घटा दिया जाता है तो दूसरा वाला पार्ट हमारा निकल आता है। तो वही किया गया यहाँ पे, टोटल हमारे पास तीस हज़ार है, पहला हमने यक्स माना तो दूसरा हो जाएगा तीस हज़ार माइनस एक्स, ठीक है। तो इस तरह से पहला और दूसरा पार्ट आ जाएगा हमारा, बन गया। माना प्रथम ब्रांड जो है वो यक्स है, द्वितीय ब्रांड पर हमारा आ जाएगा तीस हज़ार माइनस का यक्स, ये हो जाएगा। कर लिया हमने। अब हम करेंगे तो क्या करेंगे, प्रश्नानुसार कर लेंगे। प्रश्नानुसार ये हमारा जो यक्स और तीस हज़ार माइनस एक्स है और दूसरा हमारे पास जो है ये पाँच परसेंट और कितना दिया है सात परसेंट, ये दिया हुआ निवेशित करता है। तो पहले को हम क्या करेंगे, रो में लिख लेंगे। देखिए हमने रो में इसको लिख दिया यक्स तीस हजार माइनस एक्स। दूसरे जो पाँच परसेंट सात परसेंट इसको हम कॉलम के रूप में रख लेंगे। तो देखिए इसको कॉलम के रूप में रख लिया है पाँच बटे सौ। पाँच परसेंट का मतलब क्या होता है, पाँच परसेंट का मतलब होता है पाँच बटे सौ। तो इसको लिख दिया पाँच बटे सौ, सात बटे सौ लिख दिया। बराबर कितने के है, अगर बराबर कितनी बात करें तो दो ब्याज है, पहले तो अठारह सौ, तो पहले अठारह सौ में दिखाएंगे, दूसरे पे दो हज़ार में, तो बाद में दो हज़ार में दिखा देंगे। तो पहले हम अठारह सौ बराबर कर देते हैं। देखिए अठारह सौ यहाँ पे हमने बराबर कर दिया है। जब अठारह सौ बराबर कर दिया तो अब इसको हम हल कर लेते हैं। हल करेंगे, हमें पता है रो का गुणा किससे करवाया जाता है, कॉलम से, तो बस रो का गुणा किससे करवा देते हैं, कॉलम से। तो देखिए यक्स का गुणा किससे करवाएंगे, पाँच बटे सौ से, तो आ गया पाँच एक्स प्लस सौ। यहाँ पे क्योंकि एक ही कॉलम एक ही रो है, ठीक है। यहाँ पे तीस हजार माइनस एक्स का गुणा सात बटे सौ से करवा देंगे, करवा दिया, बराबर कितने, अठारह सौ के। अब हम इसको हल कर लेते हैं। सात का गुणा हम तीस हजार में करवाएंगे तो आ जाएगा यहाँ पे दो लाख दस हजार। सात का गुणा एक्स से करवाएंगे माइनस सात एक्स, सात एक्स का बटे कितना आ जाएगा सौ, तो दोनों बटे में सौ है, समान जब भी होता है हर तो एक बार रखा जाता है, बराबर कितने के, अठारह सौ के। सात यक्स में जब हम पाँच घटाएंगे, देखिए ये माइनस में है और ये प्लस में है, ठीक है, चिन्ह काय में आएगा माइनस में, तो आ जाएगा हमारा दो लाख दस हजार माइनस दो एक्स बराबर कितने के, तो सौ का मल्टीप्लिकेशन इधर हो जाएगा, हो जाएगा इसके नीचे जब एक मान लेंगे तो इस तरह से हो जाएगा अठारह सौ गुणते सौ, इसका गुणा करवा देंगे तो आ जाएगा एक लाख अस्सी हजार। अब हम पक्षांतर कर देंगे, जब पक्षांतर कर देंगे यहाँ पे, ठीक है, देख लीजिएगा, पक्षांतर करेंगे तो ये जो था एक लाख अस्सी हजार वो किसके पास चले जाएगा, दो लाख दस हजार के पास चला जाएगा, ठीक है। इस तरह से इसको हम क्या करेंगे, घटा लेंगे। जब घटाएंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, तो हमारा आ जाएगा तीन जीरो जीरो जीरो, ठीक है, तीस हजार। और दो यक्स है, दो यक्स हम पक्षांतर करेंगे तो इधर ले आएंगे, अठारह एक लाख अस्सी हजार को इधर भेज दिया तो आ जाएगा दो यक्स प्लस में, तो इतना आ जाएगा, आ जाएगा। तो यक्स बराबर जब निकालेंगे तो आ जाएगा तीस हजार बटे दो, तीस हजार बटे जब दो करेंगे तो ये कितना आ जाएगा पंद्रह हजार। चाहे यहाँ से ऐसे ही कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ से जब हम इसको भाग देंगे इसमें तो आ जाएगा हमारा पंद्रह हजार। तो एक बराबर कितना आ गया हमारा पंद्रह हजार। जब एक्स बराबर पंद्रह हजार आ गया तो हमारी दूसरी कीमत भी निकल आएगी। तो प्रथम बांड हमारा कितना था पंद्रह हजार, और दूसरे की बात करेंगे तीस हजार माइनस एक्स की, तो तीस हजार में पंद्रह हजार घटा देंगे। तीस हजार में पंद्रह हजार घटा दिया तो कितना आ गया पंद्रह हजार, ठीक है। दूसरा भी हमारा पंद्रह, मतलब दोनों की वैल्यू कितनी आ गई पंद्रह पंद्रह हजार। मतलब प्रथम ब्रांड बांड जो था वो भी पंद्रह हज़ार, दूसरा था वो भी पंद्रह हज़ार। ये तो हमने अठारह सौ रुपये जब ब्याज लिया, अब हम दो हज़ार जब ब्याज लेंगे तब कितना आंसर निकलेगा, चलिए उसको भी कर लेते हैं। तो इसमें लिख भी लिख दिया है प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार करेंगे सेम स्टेप रहेगा, बस ब्याज की दर बदल, मतलब ब्याज बदल जाएगा। वहाँ पे अठारह सौ था, यहाँ पे दो सौ, दो हज़ार कर दिया। देखिए यक्स का गुणा से फिर करवाएंगे, पाँच बटे सौ यक्स हो जाएगा, इसका गुणा कितने में करवाएंगे, इतना आ गया, ठीक है, इतना करवाएंगे तो एक मिनट यहाँ पे पूरा लेंगे, ठीक है, आगे कर लीजिए, देख लें इतना करवाएंगे तो सेम उसी तरीके रहेगा। यहाँ पे आ जाएगा पाँच यक्स प्लस कितना, दो लाख दस हजार, ठीक है, माइनस सात यक्स बटे सौ, ठीक है, बराबर कितने के आ जाएगा, दो हजार के आ जाएगा। ये स्टेप इसी के बाद वाला है, इसे कर लीजिएगा, ठीक। अब देखिए करिएगा क्या, यहाँ पे सात एक्स में आप घटाओगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा घटाने के बाद, ये स्टेप हमारा पहला है, इसके बाद वाला, ठीक, ये एक हज़ार का गुणा ये सौ का गुणा इधर हो जाएगा, इसका गुणा एक का गुणा इधर हो जाएगा, तो हम इससे इस तरह से लिख देंगे पाँच एक्स, ठीक है, माइनस सात एक्स और कितना लिखा है प्लस दो लाख दस हजार, ठीक है, बटे बराबर, क्योंकि सौ का गुणा इधर करवा रहे हैं, एक का कोई फर्क पड़ेगा नहीं, तो यहाँ पे आ जाएगा दो लाख, ठीक है, ठीक है, तो ये आ जाएगा दो लाख कितना आ जाएगा दस हजार, ठीक, तो दो लाख दस हजार, ठीक। अब इतना आ गया, इतना करने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे पक्षांतर कर लेंगे, ठीक है, पक्षांतर कर लेंगे जब, तो यहाँ पे करेंगे तो ये पहले एक मिनट इसको हटा देंगे, दो यक्स आ गया, अब हम पक्षांतर कर लेंगे, जब दो यक्स आ जाएगा तो यहाँ पे हम करेंगे क्या, दो लाख दस हजार इधर है, दो लाख इधर ले आएंगे, तो एक मिनट इसको इस तरह से लिख देंगे, यहाँ पे लिख देंगे दो लाख दस हजार माइनस कितना आ जाएगा, दो लाख आ जाएगा इतना, ठीक है, बराबर कितने के, दो एक्स था उधर माइनस में था, इधर माइनस में, तो इधर किस में आ जाएगा प्लस में, इस तरह से आ जाएगा। दो लाख इसमें घटाएंगे तो कितना आ जाएगा दस हजार, मतलब दस हजार कितने के बराबर आ जाएगा दो एक्स के, तो यक्स बराबर कितने के आ जाएगा, तो यक्स बराबर आ जाएगा दस हजार, एक मिनट के, ठीक है, ठीक है, दस हजार बटे कितना दो, इसको भाग देंगे कितना आ जाएगा, एक्स की वैल्यू आ जाएगी पाँच हजार, कितनी आ जाएगी पाँच हजार, ठीक है। तो जब एक्स की वैल्यू हमारी पाँच हजार आई तो हम लिख देंगे कि प्रथम जो निवेशित मात्रा थी वो पाँच हजार, और जब दूसरी निवेशित मात्रा की बात करेंगे तो तीस हजार में पाँच हजार घटा देंगे तो कितना आ जाएगा पच्चीस हजार। तो दोनों का आंसर आ गया। इसको हमने पूरा हल यहाँ पे क्यों नहीं किया है, क्योंकि पूरा हल हमने आपको करके दिखा दिया कि यहाँ पे नहीं किया क्योंकि पीछे कर दिया था, ठीक है, सेकंड के ही तरीके है ये, ठीक है।
तो आपको ये आ जाएगा, ठीक है। वैसे हमने यहाँ पे हल करके दिखा दिया है, यहाँ पे आपको टाइप नहीं किया गया, ठीक है। तो चलिए ये हमारा था क्वेश्चन नंबर दूसरे का आंसर, ठीक है। इस तरह से आप हल कर लीजिएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा ट्वेंटी नंबर भी एकदम सरल है, कोई कठिन सवाल नहीं है, बिल्कुल सरल है, केवल भाषा थोड़ी सी बड़ी है। चलिए तो भाषा को पढ़ लेते हैं। लिखा हुआ है सवाल में, किसी स्कूल की पुस्तकों की दुकान में दस दर्जन रसायन विज्ञान, आठ दर्जन भौतिक विज्ञान, दस दर्जन अर्थशास्त्र की पुस्तकें हैं। इन पुस्तकों का विक्रय मूल्य क्रमशः अस्सी रुपए, साठ रुपए, चालीस रुपए प्रति पुस्तक है। आव्यूह बीजगणित के प्रयोग द्वारा ज्ञात कीजिए कि सभी पुस्तकों को बेचने से दुकान को कुल कितनी राशि प्राप्त होगी। सबसे पहले तो हम क्या डालेंगे, यहाँ पे सोल्यूशन डाल देंगे, डाल देंगे सोल्यूशन। सोल्यूशन डालने के बाद हम क्या करेंगे, सबसे पहले दर्जन ये जो लिखा हुआ है इसको बदल देंगे। देखिए स्कूल की पुस्तकों की दुकान में दस दर्जन रसायन विज्ञान, दस दर्जन आठ दर्जन भौतिक विज्ञान, दस दर्जन अर्थशास्त्र की पुस्तकें। सबसे हमने इसको क्या मानेंगे, तो पहले वाले को ही ए मानते हैं। पहले वाले को हम ए मान लेंगे, दर्जन लिखा है तो बारह का सब में गुणा करवा दें, करवा दिया। जब इसमें बारह गुणा करवाएंगे तो ये आ जाएगा एक सौ बीस, ठीक है, बारह अट्ठे छियानवे, छियानवे, ठीक है। यहाँ पे कितना आ जाएगा, फिर कामा में आ जाएगा एक सौ बीस, इतना आ जाएगा। ये हमारा आ गया आव्यूह ए। अब बी की बात करें तो बी में लिखा है इन पुस्तकों विक्रय मूल्य क्रमशः अस्सी रुपये, साठ रुपये, चालीस रुपये, तो अस्सी रुपये, साठ रुपये, चालीस रुपये है। बी का मान इतना आ गया, ए का मान इतना है। अब हम ए बी निकाल लेंगे, गुणा करवा देंगे। तो देखिए यहाँ पे लिख दिया, यहाँ पे लिख दिया ए बी बराबर ए की वैल्यू रख दी और बी की वैल्यू रख दी, दोनों का मल्टीप्लिकेशन करवाना है तो एक सौ बीस का गुणा अस्सी से करवाएंगे इतना, छियानवे का गुणा साठ से करवाएंगे इतना, और एक सौ बीस का गुणा चालीस से करवाएंगे तो इतना आ जाएगा। सबका मल्टीप्लिकेशन करवाएंगे ये आ जाएगा छियानवे सौ, इसका गुणा करवाएंगे सत्तावन सौ साठ, इसका गुणा करवाएंगे तो आ जाएगा अड़तालीस सौ। सबको ऐड कर देंगे, ऐड किया गया बीस हजार एक सौ साठ। तो लिख दिया इस प्रकार जो हमारी किताब विक्रेता को प्राप्त धनराशि होगी वो कितनी हो जाएगी, बीस हजार एक सौ साठ रुपये। तो यही हमारा क्वेश्चन का था आंसर। तो देखिए जो सरल था, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी भी सरल था। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की बात कर लेते हैं, एकदम सरल है, छोटा सा है, ठीक है। देखिए यहाँ पे कुछ करना नहीं है, केवल हमको ऑप्शन बताना है कौन सा सही है। देखिए प्रश्न नंबर इक्कीस लिखा हुआ है, पी वाई डब्ल्यू वाई के परिभाषित होने के लिए एन के तथा पी पर क्या संबंध प्रतिबंध होगा, ये आपको बताना है। पहला ऑप्शन ये दिया है के बराबर तीन, पी बराबर एन पर होगा सही, कि के स्वच्छ है पी बराबर दो के लिए सही होगा, कि पी स्वच्छ है एल बराबर तीन होगा, या के बराबर दो होगा पी बराबर तीन होगा। इन चारों में से आपको कौन सा ऑप्शन सही है ये बताना है, ठीक है। तो चलिए चलते हैं आगे, इसको ऑप्शन चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे सोल्यूशन इसका लिख देते हैं, यहाँ पे सोल्यूशन, थोड़ी सी भाषा और सवाल हमारा कंप्लीट।
देखिए यहाँ पे लिखा है, हमने लिख दिया कि आव्यूह जो पी वाई है वो पी गुणते की कोटि का तथा जो डब्ल्यू वाई है वो एन गुणते के के कोटि का है। अर्थात यहाँ पे जब ये दोनों हैं तो हम लिख देंगे कि पी किसके बराबर होगा, एन के बराबर होगा, और जब पी बराबर एन होगा अतः पी वाई डब्ल्यू वाई के परिभाषित होने के लिए एन के तथा पी पर कितना संबंध होना, क्या संबंध होना चाहिए, तो संबंध होना चाहिए के बराबर तीन और पी बराबर एन। ये प्रतिबंध का क्या होना चाहिए, संबंध, ठीक है। तो यही जो हमारा विकल्प नंबर यहाँ पे ए होगा वो होगा राइट, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हमारा यहीं पे समाप्त होता है, एंड होता है। चलिए अगले क्वेश्चन पे, वो भी शॉर्ट में ही है, question number twenty two. Question number twenty two की बात कर लेते हैं। यहाँ पे लिखा है यदि एन बराबर पी हो तो आव्यूह seven x minus five Z की कोटि है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, आपको सोल्यूशन इसका बताना है, मतलब भाषा ही लिखनी है, ठीक है। तो सोल्यूशन डाल दीजिएगा। यहाँ पे हम सबसे पहले देखेंगे तो बी नंबर यहाँ पे राइट है, क्यों राइट है जरा उसे देख लीजिए। तो आव्यूह यहाँ पे लिखा हुआ है एक्स जो है वो टू गुणते एन कोटि का है, इसलिए सेवन एक्स गुणन से प्राप्त आव्यूह भी जो होगा वो समान कोटि का होगा। जेड आव्यूह की जो कोटि है वो कितनी है, दो गुणते पी है, ठीक है, ये माना हमने, ठीक है। जब तो चूंकि n बराबर p होता है, यहाँ पे दे दिया गया कि n बराबर p है, तो लिख दिया चूंकि n बराबर p है अतः आव्यूह z की कोटि कितनी होगी, दो गुणते n होगी। इस प्रकार आव्यूह z में फाइव के गुणन से प्राप्त आव्यूह भी जो होगा वो समान ही कोटि का होगा। अतः हम लिख देंगे कि दोनों आव्यूह सात एक्स और फाइव जेड, ठीक है, टू गुणते एन कोटि के ही होंगे। और जब ये एन कोटि के होंगे इसका मतलब प्रतिबंध जो होगा वो हमारा ये सही होगा ऑप्शन नंबर, तो लिख देंगे इस प्रकार आव्यूह seven x minus five Z परिभाषित है और इसकी जो कोटि है वो कितनी है, दो गुणते एन है। तो ये क्वेश्चन का रहा आंसर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू हमारा सरल था और देखिए इसमें पढ़ा है एनसीईआरटी बुक ही यहाँ पे पढ़ाई जा रही है, क्योंकि जो आपकी इंटर में जो क्वेश्चन आते हैं वो सारे एनसीईआरटी बेस्ड आते हैं, एनसीईआरटी ही आते हैं, ठीक है। तो इसलिए आपको एनसीईआरटी बुक ही यहाँ पे पढ़ाई जा रही है और यही आपकी चलनी है, ठीक है। बुक के सारी आ गई हैं दुकान पे, ठीक है। सभी लोग बुक से यहाँ संपर्क करके अपनी अपनी बुक जो है वो खरीद लें, ठीक है। तो चलिए यहीं से जो हमारा क्वेश्चन था वो समाप्त भी होता है और भाग हमारा जो फोर है या पार्ट फोर है वो एंड होता है। कल हम एक्सरसाइज मिलेंगे। एक्सरसाइज थ्री पॉइंट हमारी कौन थी, टू थी, थ्री पॉइंट थ्री हम कल पढ़ाएंगे, ठीक है, एक्सरसाइज पे मतलब, ठीक है। तो पार्ट हमारा फोर कंप्लीट होता है।